नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। तो आज हम लोग आप लोगों के समक्ष रखेंगे गजकेसरी योग। हालांकि जो भी ज्योतिष प्रैक्टिस में है, अध्ययन कर रहे हैं, लगभग सभी लोग इस योग से परिचित हैं, गजकेसरी योग क्या होता है। लेकिन आज हम वो गजकेसरी योग कितना ज़्यादा प्रभावशाली हो सकता है, उसका वास्तविक अर्थ क्या होता है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, वैसे गज केसरी का सामान्य अर्थ क्या होता है, अभी अगर बात करते हैं गज केसरी के सामान्य, गज यानी हाथी को कहा जाता है गज, और केसरी यानी सिंह या शेर को कहा जाता है। जैसे वन क्षेत्र में या जंगल में अगर हाथी और शेर हमारे पक्ष में आ जाता है तो फिर चाहे कोई भी कितना ही बड़ा विरोधी क्यों ना हो, हमारा बाल भी बांका नहीं कर सकता है। और जब स्वयं चंद्रमा इसमें शामिल हो गए हैं तो फिर सीधा असर इसका हमारे मन पर पड़ता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर किसी का गजकेसरी योग चंद्रमा से भी बन रहा है और लग्न से भी बन रहा है और उसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली कर्क राशि भी इन्वॉल्व हो रही है, तो उसका जो स्तर है गजकेसरी योग का वो बहुत बढ़ जाता है। हालांकि सामान्य शब्दों में गजकेसरी योग जो ज्योतिष में माना जाता है, किसे कहा जाता है? कहते हैं अगर कभी भी यहां से अगर हम पढ़ते हैं, बृहस्पति अपनी उच्च राशि में है और चंद्रमा के चतुर्थांश में स्थित है, इस योग में कर्क राशि का विशेष महत्व है। बृहस्पति की फेवरेट राशि है कर्क राशि, चंद्रमा को तो अपना ही घर है। हालांकि हम गजकेसरी योग तभी भी मानते हैं जब बृहस्पति से चंद्रमा चतुर्थ भाव में है तो भी माना जाएगा, माने चतुर्थ यानी केंद्र में है, प्रथम, चतुर्थ, सप्तम और दशम में चंद्रमा से बृहस्पति केंद्र में आ रहा है। लेकिन अगर हम उसको दृष्टि संबंध बना लें, दोनों एक साथ बैठ जाएं, तो फिर इसका स्तर जो है वो उच्च दर्जे का माना जाता है। और कहीं इसमें कर्क राशि स्वयं शामिल हो जाए या ये गजकेसरी योग कर्क राशि में ही बन जाए तो ये प्रथम श्रेणी का है। फिर हम सीधा कहेंगे चाहे कितने ही बड़े अनिष्ट दिखाई देते हैं उस kundali में, सारे अनिष्ट समाप्त हो गए। जैसे हम बोलते हैं ना, बड़े वन क्षेत्र में, बड़े वन में, जंगल में हो सकता है हमारी किसी दूसरे पशु के साथ दुश्मनी हो गई, लेकिन अगर हमारी सिंह और गज के साथ मैत्री हो गई फिर हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। यहां पर हम उनको ये समझाने के लिए रखा गया है, ऐसा नहीं कि वन क्षेत्र की बात की जा रही है तो वो वनों के निवासियों की बात कर रहा है, ऐसा नहीं, सिर्फ एक समझाने की दृष्टि से, समझाने की दृष्टि से ही जैसे हमें कोई योनि दी जाती है jyotish में तो हमें थोड़ा और बढ़िया से करेक्टरिस्टिक समझ में आ जाते हैं, उसके विशेष व्यक्ति गुण समझ में आ जाते हैं। तो ऐसे ही गजकेसरी योग भी, जैसे वन में सिंह और गज का जो बल है वैसा ही गजकेसरी योग में बल है। और इसमें सूर्य लग्न, चंद्रमा के लग्न, माने जो जो सूर्य के मित्र हैं, सूर्य, चंद्रमा और बृहस्पति के लग्न, मंगल के लग्न, उन लग्नों में भी गजकेसरी योग का महत्व ज्यादा माना जाता है क्योंकि ये मित्र हैं। भाई देखिए ना, आ, ये मेष लग्न है तो मंगल का लग्न है, और सिंह लग्न है तो सूर्य का लग्न है। इसी प्रकार से बृहस्पति के ये दोनों लग्न हैं और ये भी मंगल का ही लग्न है। तो ये जो सूर्य साइड है, यानी लाइट के जो पक्ष में है, सूर्य के जो जो मित्र मित्र आते हैं, सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बृहस्पति, तो ये वाली साइड में गजकेसरी योग का महत्व कुछ ज्यादा ही हो जाता है क्योंकि बृहस्पति उस केस में फंक्शनल बेनिफिक भी बन जाता है। नेचुरल बेनिफिक तो है ही बृहस्पति, उस केस में वो फंक्शनल, क्योंकि आपको पता है जब भी हम फंक्शनल बेनिफिट की बात करेंगे तो वो आ, उसके लग्न अनुसार देखना पड़ेगा कि वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ठीक हो गया, मतलब माने वो वेरी करता है, जो जहां भी फंक्शनल बेनिफिक नेचर की बात आएगी तो वो वेरी करता है, लेकिन स्वभाव से तो वैसे बृहस्पति सभी के लिए बहुत शांत रखते हैं। तो हमें ध्यान रखना है गज केसरी में, वैसे तो गज केसरी हमेशा माना जाएगा भी बृहस्पति से चंद्रमा केंद्र में आ गए, बृहस्पति से चंद्रमा चतुर्थ है, सप्तम है, दशम है, ये साथ में बैठे हैं तो माना जाएगा, लेकिन वो कितना बली है, कितना प्रभावशाली है जीवन में, वो जो बात लिखी है क्या वो एज इट इज कर सकता है। अगर इन पूरा सेंटेंस पढ़ें, जिस प्रकार वन में सिंह और गज को अपने पक्ष में कर लेने से पूरा वन क्षेत्र हमारे प्रभाव में आ जाता है, उसी प्रकार kundali में बलि गज केसरी योग दुर्योगों का प्रभाव भी समाप्त कर देता है। दुर्योग कोई ऐसा बनता हो भी हमें लग रहा है कि कुछ ऐसा अनिष्ट आ सकता है, वो शरीर संबंधी कष्ट लिखा है, गज केसरी योग अगर बन रहा है तो फिर वो उस अनिष्ट को भी काफी हद तक या दुर्योगों को दबा देगा। अब इस, जैसे इसमें बात की गई बलि, तो बलि के लिए मुख्य तो अपने को देखना है कि अगर कहीं कर्क राशि इन्वॉल्व हो रही है इसमें तो फिर ये बहुत बलि आ, माना जाएगा। ठीक हो गया। उदाहरण स्वरूप अगर हम समझें कि जैसे कर्क राशि में या तो दोनों बैठ गए, बृहस्पति और चंद्रमा बैठ गए, और या फिर चंद्रमा यहां बैठे हुए हैं, बृहस्पति यहां बैठे हैं। सुनने में ऐसा प्रथम दृष्टया ऐसा लग सकता है कि भाई ये तो बृहस्पति नीच का होकर बैठ गया। ध्यान रखना, अगर केंद्र में होकर बैठ गया है, अगर केंद्र में चंद्रमा से केंद्र में आ गया तो वैसे ही नीच भंग हो जाएगा, और चंद्रमा ही वो है जो बृहस्पति का नीच भंग कराते हैं। ठीक हो गया, क्योंकि बृहस्पति जो है वो चंद्रमा की राशि में उच्च का हो जाता है। तो यहां बृहस्पति डेबिलिटेटेड होकर भी बहुत उच्च दर्जे का गजकेसरी योग बनाएगा। ठीक हो गया। तो जो kundali के सामान्य जिस प्रकार राजयोग या dhan yog चर्चा में लाए जाते हैं, इसी प्रकार से हम गजकेसरी योग और बुधादित्य योग और भी इस प्रकार के जो योग हैं उनको भी महत्व देना चाहिए। और अगर कहीं निर्दोष बनता है Gajkesariyog, बुधादित्य योग और भी इस प्रकार के निर्दोष अगर बनते हैं, तो यकीन माने ऐसी kundali के सभी प्रकार के अनिष्ट समाप्त हो जाते हैं। ये तो हम जानते ही हैं, शुभता के मामले में बृहस्पति से ज्यादा शुभ ग्रह कोई नहीं है। ठीक हो गया। और बृहस्पति किसका कारक माना जाता है? वो हमारे ज्ञान का, विजडम का कारक। बहुत बढ़िया व्यक्ति को निर्णय लेने की क्षमता हो जाती है, क्योंकि बहुत बढ़िया अगर दृष्टि भी डाल रहा है बृहस्पति, भाई बृहस्पति यहां बैठे हैं, चंद्रमा यहां बैठे हैं, तो दृष्टि भी अगर डाल रहा है तो बहुत अच्छी एडवाइस वो चंद्रमा को दे रहा है, और साथ बैठा है फिर तो कहना ही क्या। यानी उच्च दर्जे का बृहस्पति चंद्रमा संबंध कब माना जाता है? जब कर्क राशि में वो अगर बन जाए, बृहस्पति एग्जॉल्टेड है, उच्च के हैं, साथ में चंद्रमा भी वहीं बैठ जाए, तो ये प्रथम श्रेणी का गजकेसरी योग माना जाएगा। और उसमें भी अगर ये सूर्य पक्ष का लग्न है, माने मेष लग्न है और कहीं कर्क लग्न है, सिंह लग्न है, यानी जो जो सूर्य के मित्र हैं, धनु लग्न है, मीन लग्न है, वृश्चिक लग्न है, तो उन लग्नों के लिए गजकेसरी योग का महत्व थोड़ा ज्यादा माना जाता है, क्योंकि वो सब बृहस्पति और चंद्रमा के मित्र वाले पक्ष आ गए सारे, और गजकेसरी योग में प्रधान ग्रह यही दो माने जाते हैं। ठीक हो गया। तो फायदा क्या होता है अगर इसमें ये चीजें आ जाती है, कर्क राशि भी इन्वॉल्व हो जाती है और बली होकर बृहस्पति, गुरु जो होते हैं, माने जो एक एडवाइस देने वाले शिक्षक हैं, उनका थोड़ा सा मैच्योर होना भी जरूरी होता है। कई दफा गजकेसरी योग में बृहस्पति मान लीजिए शून्य डिग्री का है, देखिए हम ऐसा नहीं कह रहे हैं कि शून्य डिग्री कुछ कर नहीं सकता, लेकिन हम हमने क्या तय किया, हमने माइंड सेटअप हमारा क्या है, डिग्री को लेकर आपको ज्यादा भ्रम नहीं पालना है। योग अगर बन गया है तो वो फल देगा ही देगा, लेकिन वो किस प्रकार से हमारा बृहस्पति काम कर रहा है, अगर वो जीरो डिग्री का या एक डिग्री का है। जैसे कोई न्यूली बॉर्न बेबी है, माने हमारे आसपास जो हमारे गुरु होंगे, हमारे शिक्षक होंगे, वो हमें थोड़े से हंसने वाले, थोड़े जैसे क्या बोलते हैं विनोद, हम इसको मजाकिया में खिस्सू भी कह सकते हैं, ये तो बहुत खिस्सू हैं, बात बात पर हंसने लग जाते हैं, लेकिन वो शिक्षा में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। अगर अच्छे भावों में बैठकर बलि राजयोग और इस प्रकार के गजकेसरी योग में इन्वॉल्व हो रहा है तो इतना ही समझना है। लेकिन हमारी मूल विचारधारा, हमने जो थंब रूल बनाया हुआ है कि नहीं गुरु तो थोड़ा सा मेच्योर होना चाहिए, ज्ञानी होना चाहिए। गुरु का मतलब जिनके मतलब एक, एक मैं डेफिनेशन की बात बता रहा हूं कि हाँ उनके ऐसे थोड़े से वृद्ध वयोवृद्ध हो तो उनको हम गुरु मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत ही कम आयु के व्यक्ति को भी हम गुरु की संज्ञा दे सकते हैं और बहुत ज्यादा ज्ञान भी हो सकता है। हो सकता है कि कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा वयोवृद्ध है, बहुत ज्यादा उम्र दराज, उनसे भी आधी आयु का कोई व्यक्ति है, उनको ईश्वर कृपा से या गुरु कृपा से उनसे ज्यादा अच्छा ज्ञान मिल जाए। तो इसीलिए हम ऐसा नहीं कहेंगे कि भाई अगर आपका बृहस्पति जो है वो तीन डिग्री का है तो बेकार है, लेकिन अगर आपको एक तुलना करने के लिए बिठा दिया जाए, आपको एक ज्योतिषी की दृष्टि से देखना हो, तो आप अपने मन में बात रख सकते हैं कि कैसा वो उसका जो मेंटर है, उसका गुरु, वो कैसा बर्ताव करता होगा। कहते जी उनका गुरु जो मिला है kundali में वो बीस डिग्री का है, बाईस डिग्री का है, पच्चीस डिग्री का है, तो हम ये कहेंगे कि हाँ इनके जो इनको व्यक्तित्व मिलेगा, जो हमने थंब रूल बनाया है गुरु के लिए, वैसे ही गुरु मिलेगा इनको, थोड़े से मेच्योर मिलेंगे, वयोवृद्ध हो सकते हैं। और अगर वो गुरु बहुत ही कम डिग्री का है तो हम कहेंगे भाई इनका गुरु चाहे वयोवृद्ध भी हो फिर भी थोड़ा सा हास्य विनोद, हंसी खेल और जो मानक प्रक्रियाएं जैसे हम मानते हैं भाई गुरु का मतलब ये होता है, वो उनमें बंधने वाला नहीं होगा, थोड़ा सा मजाकिया, खिस्सू, हंसने वाला ऐसा हो सकता है। ठीक हो गया। तो अपने को ध्यान रखना है, सभी में एक धनात्मक ऊर्जा का वास है। क्या न्यूली बॉर्न बेबी हमारे लिए आवश्यक नहीं है? उसकी जो उसकी जो ओरा है कितनी पॉजिटिव है। जब घर में किसी संतान उत्पन्न उत्पन्न होता है तो घर में पूरा एक धनात्मक वातावरण, हाँ भाई संतान उत्पत्ति हुई है, बहुत पिता माता कितनी खुशी मिलती है। तो जो हम बोल देते हैं ना कि भाई ये न्यूली बॉर्न बेबी है, ये एक डिग्री का प्लैनेट है, जीरो डिग्री का प्लैनेट है, फल नहीं देगा, ये तो ये एकदम तर्कहीन बातें हैं। इसीलिए आपको बात याद रखनी है कि चाहे वो शून्य डिग्री का प्लैनेट हो और चाहे वो उनतीस डिग्री ट्वेंटी नाइन डिग्री का प्लैनेट हो, वो उस प्रकार से वो कार्य करेगा। उनतीस डिग्री का है तो वो आ, कम उम्र का बालक भी होगा तभी भी उससे संबंधित जो ग्रह होगा उसमें वो बड़ा वृद्ध समान होगा, बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस्ड, जिसको बहुत ज्यादा नॉलेज पहले से इकट्ठी कर रखी है उसने। तभी तो हम जैमिनी पद्धति में ज्यादा डिग्री प्लैनेट को आत्मकारक की संज्ञा देते हैं, सबसे अनुभवी जो प्लैनेट है भाई सत्ताईस डिग्री का, अट्ठाईस डिग्री का, उनतीस डिग्री का, उसको हम आत्मकारक मानते हैं। ठीक हो गया। इसीलिए उन विषयों में वो विषय सिर्फ एक ज्योतिषी की दृष्टि से तुलना करने के लिए है, वो किसी को नीचा या ऊंचा दिखाने के लिए नहीं है कि भाई मैंने पढ़ा था, मैंने astrology की क्लास में पढ़ा था कि जीरो डिग्री का महत्व उस दृष्टि में कम होता है, वो थंब रूल है। और आपको पता है ईश्वर ने कभी अपने आप को किसी नियमावली में बांध नहीं रखा है। ईश्वर को ना किसी का भय है, किसी को लगता नहीं ईश्वर वैसे आएगा, वो तो सबके सामने प्रकट हो सकता है, किसी का उसको डर नहीं है। कहीं लगता है कि नहीं वो पर्दे में है, कहीं भी आ सकता है वो।
ठीक हो गया, ये हमने पढ़ा भी है महाभारत में कि भाई भगवान श्री कृष्ण ने जब विराट स्वरूप दिखा दिया उनकी सभा में, तो वो सबके सामने दिखाया, चमत्कार उन्होंने किया, लेकिन दुर्योधन नहीं देख पाया। भीष्म पितामह ने देखा, जो जो भगवान के भक्त थे उनको सबको भगवान का वास्तविक स्वरूप चतुर्भुज रूप दिखाई दिया, उसको दिखाई नहीं दिया। जैसे अपने को ध्यान रखना, प्रोटोकॉल में हमें ही बंधना है, हम ही बंधेंगे। और जैसे जैसे कोई व्यक्ति अपने आप को उस ज्ञान से और ज्यादा भगवान की भक्ति में और भगवान विश्वास में चला जाएगा, फिर वो भी ज्यादा प्रोटोकॉल ये जो संसार के लिए बने हैं बहुत ज्यादा मारक प्रक्रियाएं, उनसे ज्यादा भय नहीं उत्पन्न करेगा, डरेगा नहीं। तो इसलिए जो astrology पढ़कर भयभीत होने लग जाते हैं कि भाई मेरा शून्य डिग्री का है, मेरा क्या होगा, मेरा उनतीस डिग्री का मेरा क्या होगा, ऐसा नहीं है। हमें ईश्वर ने जो मिला है भाई, भगवान ने हमें दिया है, भाई हमारा गुरु ऐसा होगा, थोड़ा सा हास्य विनोद से पढ़ाएगा, बढ़िया है, हमारा हमने हमारा ऐसा प्रारब्ध है इस प्रकार का, उसको प्रारब्ध स्वीकार है और मेहनत बरकरार है, यही स्लोगन होना चाहिए। जिसने एक्सेप्ट कर लिया है कि मेरा प्रारब्ध जो भी है जैसा भी है, उसका दंड तो आधा वैसे ही कम हो जाता है। और जो रजिस्ट करता है कि नहीं ऐसे नहीं वैसे होना चाहिए था, मैं वैसे करके दे ऐसे कर दूंगा, देखिए कर्म तो आप करेंगे लेकिन आप प्रारब्ध पर उंगलियां नहीं उठाएंगे कि ऐसा कैसे हो गया मेरे साथ, मैंने तो सदा ऐसे किया वैसे किया। गलत अगर आपको लग रहा है, रिजल्ट मिला है, तो फिर से अटेम्प्ट करें, आप फिर से अटेम्प्ट करें। प्रारब्ध जो उस पर हमारा जोर ही नहीं, उसमें बस ही नहीं है हमारा। हमारा तो प्रारब्ध का मतलब कर्म फल पर हमारा बस नहीं है, हमारा सिर्फ कर्म करने पर हमारा बस है। तो कर्म करेंगे फिर से अच्छे, वो दुगनी ऊर्जा के साथ करेंगे और फिर वो अपने को मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, भगवान जैसे हम किसी लेबर का एक, जो सच्चा व्यक्ति है वो किसी लेबर का एक भी पैसा, एक भी पाई नहीं रखता है, भगवान भी किसी का जो कर्म फल है वो नहीं रखता है। इसलिए ध्यान रखना है कि हमने आज अगर कोई अच्छा कर्म किया है उसका परिणाम अपने को जरूर मिलेगा। हाँ, कोई आप में से ऐसा है कि जो इन बंधनों से मुक्त हो गया है, उसको ना अब पाप में इंटरेस्ट है, ना पुण्य में इंटरेस्ट है, ना सुख में इंटरेस्ट है, ना दुख में इंटरेस्ट है, फिर वो तो वो तो देवताओं से परे हो गया, वो एक अलग विषय। तो क्या मिलता है गजकेसरी योग में? जातक अत्यंत समृद्ध, पूर्ण सांसारिक सुख, अच्छी भू संपत्ति और वाहन वाला होगा। देखिए, क्योंकि गजकेसरी योग में बृहस्पति और चंद्रमा का सबसे ज्यादा महत्व है, इसीलिए हम बृहस्पति और चंद्रमा के कारकों पर भी बल देंगे। यानी चंद्रमा मां का कारक है, सुख का कारक है, तो इससे संबंधित जो जो चीजें हैं, जलीय वस्तु उनका कारक भी है। और यहाँ कर्क राशि की भी बात हो रही है, तो कर्क राशि क्या बताती है? ज़ोडिएक में चतुर्थ भाव में आती है वो, तो निश्चित रूप से भू संपत्ति, भवन सुख के लिए गजकेसरी योग बहुत बढ़िया है। बोलते हैं गजकेसरी योग अगर बना है तो हमारे घर के बाहर हमेशा आ, मतलब आज के 200 साल पहले तो घोड़ा गाड़ी लगी रहती थी भाई, जैसे घोड़े हाथी लगे रहते, तो आज के समय में क्या बोलेंगे, बड़े बड़े वाहन खड़े रहते हैं घर घर के बाहर, बहुत बढ़िया जबरदस्त एंट्रेंस है, बहुत बड़ी, तो वाहन वाला होगा, पूर्ण सांसारिक सुख। चंद्रमा तो भाई सुख का कारक ही वही, हमें हर चीज का जो आभास कराने वाला है, हमारे मन जो भी हमें पता लगता है चंद्रमा से पता लगता है। तो चंद्रमा को ज्ञान देने वाला, चंद्रमा को आ, सही मार्ग दिखाने वाला अगर साथ में बैठा है गुरु, तो फिर वो सुख का उपभोग कर पाएगा। जातक अत्यंत समृद्ध होगा, बहुत समृद्ध होगा। इसमें अगर चंद्रमा के साथ कोई ऐसा ग्रह भी बैठ जाता है जो उसका शत्रु होकर वहां बैठा है, लेकिन गजकेसरी योग अगर आ जाता है तो यकीन माने उस बुरे प्रभाव को भी हम पूरी तरह से नलीफाई करेंगे, उसका जो ऋणात्मक प्रभाव है उसको हम नेग्लेक्ट छोड़ देंगे। इनफैक्ट कई दफा तो ये ऋणात्मक प्रभाव गजकेसरी योग के साथ जब बनता है तो बड़ा अच्छा हो जाता है। भाई जैसे चंद्रमा और आ, केतु का मिलन है, एक उदाहरण देकर बता रहे हैं, चंद्रमा और केतु कई दफा अवसाद में ला सकता है अगर चंद्रमा कमजोर है, भाई डिप्रेशन में जा सकता है। लेकिन अगर ये चंद्रमा केतु का मिलन गजकेसरी योग के साथ है तो फिर आप ये मानकर चलें आपकी तो लॉटरी लग गई, आपके मन को एक ऐसी दिशा मिल गई जो ईश्वर, धार्मिक यात्राएं करने का मौका मिलेगा, जागरण करने का मौका मिलेगा, मुक्ति जैसा जो दर्शन है वो वो जान पाएगा जो सामान्यतः लोग नहीं जान पाते हैं। ठीक हो गया। इसीलिए कहां तो अवसाद है, हम बोल देते हैं कि ये डिप्रेशन में चला गया, और कहां तो बोलते हैं कि इसने वो ज्ञान पा लिया जो किसी सांसारिक व्यक्ति के लिए बहुत बहुत ही रेयर है, बहुत बिरला ही किसी को मिलता है वो ज्ञान। तो इसीलिए हमें ये बात ध्यान रखनी है कि वो जिसको हम कह देते हैं कि वो तो परमात्मा को पा लिया उसने, और हम कई दफा कह देते हैं पागल, तो पागल और परमात्मा को पा लिया है सांसारिक अगर हम उद्देश्यों की बात करें तो, क्योंकि दोनों का ही वो निरुद्देश्य हो चुके हैं वो दोनों ही दृष्टि से। भाई एक जिसको बोलते हैं पागल, उसका भी संसार से कोई ऐसा कोई ऐसा ऑब्जेक्टिव नहीं है संसार, और जो जिसको जो ईश्वर में ही जीता है वो भी हमें कई दफा ऐसा लगेगा सांसारिक दृष्टि से निरुद्देश्य, लेकिन जो फैक्ट है, जो सच्चाई है वो ये है कि जब चंद्रमा के साथ केतु के साथ बृहस्पति मिलकर बनाएगा तो वो सच्चा बल दे देगा व्यक्ति को, वो ज्ञान दे देगा जो मुक्त करा सकता है। और अगर कमजोर होकर कहीं चंद्रमा केतु के साथ मिलता है तो वो कहीं ना कहीं हमें अवसाद में ला सकता है, डिप्रेशन में ला सकता है, बहुत ज्यादा सोचनी एक बात पर बहुत ज्यादा विचार करने लग जाता है व्यक्ति। तो गजकेसरी योग हमारे kundali के कई दोषों को नष्ट कर सकता है, इसका विचार करना आवश्यक है। अगर वो चंद्र kundali के साथ साथ लग्न kundali से भी बन रहा हो, माने लग्न में बन रहा है तो फिर तो कहना ही क्या, और उसमें भी कर्क राशि इन्वॉल्व हो रही है और साथ साथ वो सूर्य के पक्ष के लग्नों में आ रहा है, तो फर्स्ट क्लास प्रथम श्रेणी के गजकेसरी योग माने जाएंगे। तो आज की इस क्लास में इतना ही। आपको क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।